नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। दुनिया के लिए बहुत बड़ी खबर है कि माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर पे बड़े बड़े दिग्गजों का अकाउंट हैक कर लिया गया है। इसमें खास तौर से अमेरिका की हस्तियों को निशाना बनाया गया है, जिसमें उनके अकाउंट को हैक करके बिटकॉइन की मांग की गई और कि आप इतना भेजिए, उसको आधे घंटे में हम डबल करके देंगे। अब तक ये सबसे बड़ी ट्विटर हैकिंग मानी जा रही है। हैकरों ने दुनिया के दिग, जिन दिग्गज नेताओं को निशाना बनाया है उसमें सेलिब्रिटी, मशहूर कारोबारी, कंपनी नेता को हैक किया गया है। अभी इस हैकिंग के लेकर के कार्रवाई चल रही है और फिर से कुछ अकाउंट चालू कर दिए गए हैं। हुआ ये कि हैकरों ने जिनके अकाउंट हैक किए उसमें माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक बिल गेट्स, टेस्ला के सीईओ एलन मस्क, अमेरिकी रैपर कन्ये वेस्ट, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति जो बिडेन, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा, इजराइल के प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu, Warren Buffett, Apple, Uber समेत अन्य के अकाउंट को हैक किया गया है। हैकर इनके अकाउंट से ट्वीट कर रहे हैं कि और बिटकॉइन मांग रहे हैं। हैकरों ने माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक बिल गेट्स के Twitter Account से ट्वीट किया, हर कोई मुझसे वापस देने को कह रहा है और अब समय आ गया है, मैं अगले 30 मिनट तक बीटीसी एड्रेस पर भेजे गए सभी पेमेंट को दुगना कर रहा हूं। आप एक हज़ार डॉलर भेजिए, मैं आपको दो हज़ार डॉलर वापस भेजूंगा। इस तरीके के ट्वीट किए गए। पोस्ट किए जाने के चंद मिनटों के भीतर ही ये डिलीट भी कर लिए गए। हालांकि अभी तक ये पता नहीं चल पाया कि आखिर इसने किसने इन जानी मानी हस्तियों के Twitter Account को निशाना बनाया और लगभग हर बड़ी हस्ती के Twitter Account को निशाना बनाया गया है। इस घटना के बाद ट्विटर ने कहा है कि हमको Twitter Account हाईजैक होने की जानकारी मिली है, फिलहाल इस मामले की जांच कर रहे हैं, साथ ही इसको दुरुस्त करने के लिए कदम उठा रहे हैं, हम जल्दी सबको अपडेट देंगे। ट्विटर के सीईओ जैक की ओर से भी ट्वीट करके कहा गया कि हमारे लिए आज का दिन काफ़ी मुश्किल भरा है, जो हैकिंग हुई है उसे अभी के लिए सुधार लिया गया है, आगे इसकी जांच जारी है कि कैसे हम इसको ठीक रखें। हैकिंग की घटना के तुरंत बाद जो है ट्वीट ट्विटर ने ट्वीट और रीट्वीट फंक्शन को डिसेबल कर दिया था और उसके बाद ये कहा था कि हम समीक्षा कर रहे हैं, जिसके चलते यूजर अपने अकाउंट से ट्वीट नहीं कर पा रहे होंगे और न ही पासवर्ड रीसेट कर पा रहे होंगे। ट्विटर की ओर से लगभग सभी ब्लू टिक यानी वेरीफाइड अकाउंट को बंद कर दिया गया था। आ, बाद में इसे चालू कर दिया गया और लोग ट्वीट भी करने लगे, लेकिन अभी भी इस पे काम चल रहा है। तो जो ट्विटर के को फाउंडर और सीईओ जैक डॉर्सी, उन्होंने जो कुछ भी ट्वीट किया है उससे साफ लग रहा है कि जो है काफ़ी परेशान है और इस हमले के पीछे कौन है, क्या निकल कर के आ रहा है, इसकी अभी जांच होगी। साइबर सिक्योरिटी हेड करने वाले एल्प्रो एल्प्रोविच का कहना है कि आम लोगों को कुछ हद तक नुकसान पहुंचा है। इस हैक के लिए के बीच हैकर्स करीब 300 लोगों से एक लाख दस हज़ार बिटकॉइन निकाल पाए हैं। हालांकि बड़ी संख्या में जब तक कि ये हैकिंग वाला ट्वीट पहुंच पाता तब तक इसे हटा लिया गया था। अब ट्विटर की ओर से इसकी पूरी जांच की जा रही है, क्योंकि न सिर्फ दुनिया के बड़े बिजनेसमैन बल्कि नेताओं का भी अकाउंट हैक हुआ। यहाँ तक कि खुद ट्विटर के अकाउंट से गलत ट्वीट किए गए। अब अंदाज़ा लगा लीजिए कि किस स्तर पर सेंधमारी की गई। अब आपको बता दें कि बिटकॉइन जो है आभासी मुद्रा है और इसे बिटकॉइन स्कैम भी बोला जा रहा है। यानी कि आपके Twitter Account से ट्वीट किया गया हैक करके कि आप एक हज़ार भेजिए, हम उसको आधे घंटे में दो हज़ार करके देंगे। तो अंदाज़ा लगाइए कि हैकरों ने कितने शातिर दिमाग से इसकी साजिश रची। क्या इसके पीछे चाइना का हाथ हो सकता है? क्योंकि चाइना की तरफ से अक्सर ऐसे Cyber attack किए जा रहे हैं। लेकिन अभी कुछ कहा इसलिए नहीं जा सकता है क्योंकि इसकी जांच चल रही है कि ये अटैक कहां से हुआ, कैसे किया गया। आधी रात को ये Cyber attack जो है बहुत बड़ा माना जा रहा है, खासतौर से अमेरिका को निशाना बनाया गया। जैसे इसमें कोई अपडेट मिलेगा आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।